हेलो स्टूडेंट्स, तो हमने लास्ट लेक्चर में इकोलॉजिकल पिरामिड्स के बारे में पढ़ा था और इकोलॉजिकल पिरामिड्स में आपने पिरामिड ऑफ नंबर जाना था, पिरामिड ऑफ बायोमास भी पढ़ा था और उसके अलावा आपने पिरामिड ऑफ एनर्जी भी पढ़ा था। ठीक है, इसमें आप समझे थे कि बाकी के पिरामिड्स जो हैं वो अपराइट भी हो सकते हैं, इन्वर्टेड भी हो सकते हैं, लेकिन पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा कैसा होता है? पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट होता है, चाहे कहीं भी कोई भी इकोसिस्टम हो, पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट रहेगा। ठीक है, तो देखिए आगे पढ़ते हैं इसके बारे में और इकोलॉजिकल सक्सेशन के बारे में जानते हैं। Any calculations of energy content, biomass or numbers has to include all organism at that trophic level. ठीक है, एनर्जी कंटेंट में any calculations of energy content, biomass और number has to include all organism at that trophic level. जब भी हम कोई भी चीज़ का कैलकुलेशन कर रहे हैं, चाहे वो एनर्जी कंटेंट का है, चाहे वो बायोमास का है, चाहे वो नंबर्स का है, तो उस पर्टिकुलर ट्रॉपिक लेवल पे, आई एम सॉरी ये थोड़ा सा आपको यहाँ पे परेशानी हुई, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर ट्रॉपिक लेवल पे आपको क्या देखने को मिल, मैम आपकी परेशानी तो बंद ही नहीं हो रही, ठीक है, आप बंद हो जाइए, अब बिल्कुल आपको परेशानी नहीं होगी। ठीक है, देखिए any calculation of energy content, biomass और नंबर्स, चाहे आप एनर्जी कंटेंट का कैलकुलेशन कर रहे हैं या बायोमास का या नंबर्स का, एक ट्रॉपिक लेवल पे वो सारे के सारे ऑर्गेनिज्म को इंक्लूड करेगा। जैसे मैंने बोला कि पिरामिड ऑफ नंबर, तो आप एक ट्रॉपिक लेवल पे सारे के सारे जितने भी इंडिविजुअल्स होंगे उन सब का नंबर काउंट करोगे, फिर उससे नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे भी जितने इंडिविजुअल होंगे उन सब का नंबर काउंट करोगे। Okay, no generalizations we make will be true if we take only a few individual at any trophic level into account. ठीक है, कई बार हम क्या करते हैं कि हम थोड़े से, अब इतने एक ट्रॉपिक लेवल पे तो बहुत सारे इंडिविजुअल्स होंगे, है ना, तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा कि कैसे करें। तो बहुत बार हम क्या करते हैं, थोड़े से ऑर्गेनिज्म को कंसिडर करते हैं, ठीक, और उसके हिसाब से अपना एक जनरलाइजेशन दे देते हैं, अपना एक आइडिया दे देते हैं। लेकिन ये क्या बोल रहे हैं, no generalization we make will be true. हम कोई भी जनरलाइजेशन बनाएँगे तो वो सही नहीं होगी। अ-, अगर हम क्या करते हैं, अगर हम थोड़े से ही एक ट्रॉपिक लेवल के थोड़े से ही इंडिविजुअल का नंबर काउंट करते हैं, ठीक है, सारे, अगर हमें पिरामिड ऑफ नंबर बनाना है और उसको समझना है कि कैसा होगा, एक ट्रॉपिक लेवल से नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे जो इंडिविजुअल्स होंगे उनका नंबर बढ़ेगा या घटेगा। अगर हमें ये बात समझनी है तो हमें हर ट्रॉपिक लेवल के हर एक इंडिविजुअल के नंबर को पे ध्यान देना पड़ेगा। सिर्फ कुछ इंडिविजुअल्स के नंबर को देख के हम पूरा ट्रॉपिक लेवल का नहीं बता सकते हैं। Also a given organism may occupy more than one trophic level simultaneously. और बहुत बार ऐसा होता है कि एक जो ऑर्गेनिज्म होता है वो एक साथ ज़्यादा ट्रॉपिक लेवल ऑक्यूपाई करता है। For example humans top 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 पे रखा हुआ है हमको, है ना, टॉप कंज्यूमर रखा हुआ है, टर्शरी कंज्यूमर हमको रखा हुआ है। लेकिन जब हम घास खाते हैं तो घास फूस खा रहे हैं, तब क्या हम कोई टॉप कार्निवोर्स हैं, हम कोई टर्शरी कंज्यूमर्स हैं? नहीं ना, तब हम प्राइमरी कंज्यूमर्स बन गए, हार्बीवोर्स बन गए, तो हमारा ट्रॉपिक लेवल अलग हो गया। तो बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स ऐसे भी होते हैं जो एक से ज़्यादा ट्रॉपिक लेवल पे होते हैं। One must remember that the trophic level represents a functional level, not a species as such. ठीक है, हमेशा इस बात को याद रखना कि एक ट्रॉपिक लेवल जो है वो एक स्पीसीज को रिप्रेजेंट नहीं करता है, एक स्पीसीज के फंक्शन को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखेंगे कि ट्रॉपिक लेवल जो है वो एक फंक्शनल लेवल होता है, कोई स्पीसीज नहीं है। A given species may occupy more than one trophic level in the same ecosystem at the same time. ठीक है, तो एक गिवन जो स्पीसीज होता है वो एक से ज़्यादा ट्रॉपिक लेवल जो है वो ऑक्यूपाई कर सकता है। ठीक है, a given species may occupy more than one trophic level in the same ecosystem, same ecosystem में, ठीक है, एक ही सिस्टम इकोसिस्टम में एक गिवन स्पीसीज जो है वो एक से ज़्यादा ट्रॉपिक लेवल ऑक्यूपाई कर सकता है। अभी भी हमने ये पढ़ा। For example, a sparrow is a primary consumer when it eats seeds. एक चिड़िया जो है वो प्राइमरी कंज्यूमर है जब वो सीड्स खा रही है, फ्रूट्स खा रही है, पीस खा रही है। लेकिन a secondary consumer when it eats insect and worm. ठीक है, तो देखिए अब ये क्या बन जाएगा, सेकेंडरी कंज्यूमर बन जाएगी स्पैरो जब ये इंसेक्ट्स को और वॉर्म्स को खाएगी। तो हम समझते हैं कि एक जो हमारे पास क्या होता है, एक हमारे पास जो स्पीसीज है वो different different trophic level, different different trophic level पे प्रेजेंट हो सकती है। ठीक है, can you work out how many trophic level human beings function at in a food chain? क्या बता सकते हैं कि ह्यूमन किस किस लेवल पे काम कर सकते हैं? हम तो सारे ट्रॉपिक लेवल पे काम कर सकते हैं, हर्बीवोर पे भी, सेकेंडरी कार्निवोर पे भी, टॉप कार्निवोर पे भी, है ना।
चलिए, in most ecosystem all the pyramids of number of energy and biomass are upright. Mostly क्या है, मोस्ट ऑफ द इकोसिस्टम में, ऐसा नहीं बोला इन ऑल द इकोसिस्टम नहीं लिखा है, लिखा है इन मोस्ट इकोसिस्टम। ज्यादातर इकोसिस्टम में क्या होता है कि पिरामिड जो नंबर का पिरामिड है, एनर्जी का पिरामिड है और बायोमास का पिरामिड है, वो हमको अपराइट दिखाई देता है। इसका मतलब क्या होता है कि producers are more in number and biomass than the herbivores and the herbivores are more in number and biomass than the carnivores. देखिए बहुत टाइम पे हमको क्या दिखाई दिया, पिरामिड ऑफ एनर्जी, नंबर और, अ, बायोमास जो है वो अपराइट दिखाई दिए। तो इससे हमें क्या समझ आया कि प्रोड्यूसर्स जो हैं वो ज़्यादा होंगे नंबर में और बायोमास में एज कंपेयर टू हर्बीवोर्स, और हर्बीवोर्स जो हैं वो कार्निवोर्स से नंबर और बायोमास में ज़्यादा होंगे। Also energy at a trophic level is always more than that a higher trophic level, ठीक है। और एनर्जी भी जो है, ठीक है, एनर्जी भी क्या होती है नीचे वाले ट्रॉपिक लेवल पे, लोअर ट्रॉपिक लेवल पे जो है वो हायर ट्रॉपिक लेवल से ज़्यादा एनर्जी होती है। जैसे घास में ज़्यादा एनर्जी होगी, उससे ऊपर जो भी उसको फीड करेगा उसमें कम एनर्जी होगी। क्यों? क्योंकि हमने 10% लॉ पढ़ा है एनर्जी ट्रांसफर के लिए, जिसके अकॉर्डिंग हम क्या पढ़ते हैं बताइए, 10% लॉ ऑफ एनर्जी के अकॉर्डिंग हम क्या पढ़ते हैं? हम्म, 10% लॉ ऑफ एनर्जी के अकॉर्डिंग सिर्फ 10% एनर्जी ही एक टॉपिक लेवल से दूसरे टॉपिक लेवल में ट्रांसफ़र होता है और बाकी सारा का सारा जो है वो वैसे ही रह जाता है, ठीक है। चलिए, इन मोस्ट इको, देखिए ये हमने पढ़ लिया, there are exception to this generalisation, ठीक है। ये जो हमने पढ़ा कि मोस्ट ऑफ इकोसिस्टम में सारे के सारे पिरामिड्स जो हैं, जैसे कि pyramid of number, energy, biomass, generally क्या होते हैं, अपराइट होते हैं। इफ, पर कुछ हमारे पास एक्सेप्शंस भी हैं, मैं ऑलरेडी आपको प्रीवियस लेक्चर में एक्सेप्शंस के बारे में बता चुकी हूँ। If you were to count the number of insects feeding on a big tree, what kind of pyramid would you get, ठीक है। ये पूछ रहे हैं कि अगर आपको क्या देखना है, एक बड़ा सा पेड़ है, एक बड़ा सा पेड़ है, ठीक है, अगर आपको उस बड़े से पेड़ पे आ, क्या करना है, आ, आ, न, उस पे कितने इंसेक्ट्स, कितने बर्ड्स फीड कर रहे हैं, क्या लिखा है ये, कितने इंसेक्ट्स फीड कर रहे हैं, आपको वो बताना है। तो आप कैसे बताएँगे कि वो उसका इकोसिस्टम जो है वो कैसा है, ठीक है। तो लिख देंगे स्पिंडल शेप्ड पिरामिड। क्या लिख देंगे यहाँ पे, स्पिंडल शेप्ड पिरामिड बनेगा, ठीक है। क्या बनेगा, स्पिंडल शेप्ड पिरामिड बनेगा। क्या बनता है बच्चा लोग, स्पिंडल शेप्ड पिरामिड बनता है, ठीक है।
समझ आया कि नहीं आया? कैसे मैम आपने डायरेक्ट कैसे बोल दिया, मुझे तो पहले से पता है, ठीक है। पहले बोला if you were to count the number of insects feeding on big tree, big tree है, एक है, नंबर एक है उसका, इंसेक्ट्स बहुत सारे हो गए। Now add an estimate of number of small birds depending on the insects. अब आपको क्या करना है, छोटे छोटे बर्ड्स का नंबर, अ, डालना है। देखिए पहले एक छोटा बनेगा, ठीक है, पहले क्या बनेगा, एक छोटा एक नंबर बनेगा, फिर इंसेक्ट्स जो है वो बहुत सारे आ जाएँगे, ठीक है, और उसके ऊपर बर्ड्स फीड करने वाले थोड़े कम होंगे। तो इन्वर्टेड भी, भी नहीं बना और अपराइट भी, भी नहीं बना, कैसा बनेगा, स्पिंडल शेप्ड पिरामिड जो है वो बन जाएगा। क्लियर? ठीक है, समझ गए, इसका आंसर लिख लीजिएगा, स्पिंडल शेप्ड पिरामिड। आप खुद बनाएँगे, पहले एक छोटा सा बनाएँगे, फिर एक बड़ा लंबा बना देंगे, फिर एक थोड़ा छोटा बट सबसे पहले वाले से थोड़ा बड़ा सा बना देंगे, ठीक है। The pyramid of biomass in sea is generally inverted because the biomass of fishes far exceeds that of phytoplankton. ठीक है, अ, कह, क्या बोल रहे हैं ये कि, अ, अब पिरामिड ऑफ बायोमास जो है वो क्या है, इन्वर्टेड है, ठीक है। कहाँ इन्वर्टेड है, ऐसे जनरल, अ, में तो कैसा है, अपराइट है, लेकिन, अ, आपके इको, एक्वाटिक ecosystem में कैसा है बताइए, कैसा है, इन्वर्टेड है, ठीक। तो ये बोलते हैं इजंट that a paradox, ठीक है। आप इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे, कैसे एक्सप्लेन करेंगे आप इसको बताइए, क्या कोई एक्सप्लेन कर सकता है इसको, ठीक है, कैसे इसको एक्सप्लेन किया जाएगा, ठीक। अब मैम पहले तो हमें ये समझाओ कि पैराडॉक्स क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले तो हमारा ये समझना ज़रूरी है मैम कि पैराडॉक्स क्या होता है। अब पैराडॉक्स तुम्हें हिंदी मतलब पता है, अपनी वोकेबलरी को सुधारो, ठीक है, तब तुम समझोगे। पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है कि कोई ऐसा सिचुएशन जिसमें हमें क्या पॉसिबिलिटी और इम्पॉसिबिलिटी दोनों एक साथ नज़र आ रही हो, ये होता है पैराडॉक्स, ठीक है। तो यहाँ ये पॉसिबल भी हो सकता है, इम्पॉसिबल भी हो सकता है, ये बिल्कुल पॉसिबल है। कैसे, देखिए हमारे पास क्या होता है कि जो प्लैंकटॉन्स हैं ना वो बहुत छोटे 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 होते हैं, ठीक है, बहुत छोटे छोटे होते हैं, कि इसलिए हम सोचते हैं कि उनका बायोमास वो, लेकिन वो बहुत नंबर में होंगे, बहुत नंबर में बेशक होंगे, लेकिन उनका बायोमास बहुत कम होता है। लार्ज फिशेस का नंबर बेशक कम होगा, लेकिन उनका बायोमास बहुत ज़्यादा रहेगा। तो पिरामिड ऑफ बायोमास सी में इन्वर्टेड होता है, और मतलब एक्वेटिक इकोसिस्टम में इन्वर्टेड होता है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में अपराइट होता है। Pyramid of energy is always upright, can never be inverted. ये हम समझते हैं कि पिरामिड ऑफ एनर्जी जो है हमेशा अपराइट रहेगा, कभी भी इन्वर्टेड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एनर्जी फ्लो करता है from a particular trophic level to the next trophic level. एक ट्रॉपिक लेवल से एनर्जी जाती है नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल पे। Some energy is always lost as heat at each step. कुछ एनर्जी जो है हर एक स्टेप पे हीट की फॉर्म में लॉस्ट हो जाती है। Each bar in the energy pyramid indicate the amount of energy present at each trophic level in a given time or annually per unit area. याद रखिएगा, अ, जो आप, अ, ट्रॉपिक लेवल बनाते हैं तो आपने पिरामिड भी बार-बार रिप्रेजेंट किया है ना, तो एनर्जी पिरामिड में जो हर एक बार होता है वो रिप्रेजेंट करता है कि एक ट्रॉपिक लेवल पे कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी है इन अ गिवन टाइम, एक पर्टिकुलर टाइम पे उसमें कितना एनर्जी है, और हम बोल सकते हैं एनुअली पर यूनिट एरिया कितना एनर्जी वहाँ पे है। तो यहाँ आपका पिरामिड वाला जो है वो पूरा खत्म होता है, लेकिन थोड़ा सा बचता है। देखिए, however there are certain limitations of ecological pyramids such as it does not take into account the same species belonging to two or more trophic levels. देखिए, पहले भी हमने बात की कि एक स्पीसीज जो है वो दो लिमिटेशंस, ये क्या आ गई limitations of ecological pyramids. Limitations क्या है इकोलॉजिकल पिरामिड की, कि इकोलॉजिकल पिरामिड जो है वो इस बात का ध्यान नहीं रखता है कि एक स्पीसीज, एक स्पीसीज दो ट्रॉपिक लेवल पे आ सकती हैं। It assume a simple food chain, something that almost never exists in nature. It does not accommodate a food web. जब हम पिरामिड बनाते हैं तो हम फूड चेन के हिसाब से उसको देखते हैं। फूड चेन नेचर में एक्चुअली नहीं होता है, क्योंकि हमेशा इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल दूसरे को खा रहा है, उस दूसरे इंडिविजुअल को कोई और भी खा रहा होगा। तो नेचर में फूड वेब एग्जिस्ट करता है, फूड चेन एग्जिस्ट नहीं करती है। इसीलिए यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है कि ये जो इकोलॉजिकल पिरामिड है ये सिर्फ और सिर्फ यही कंसीडर करता है कि फूड चेन है नेचर में, फूड वेब कंसीडर नहीं करता है। दूसरा ये, ये भी कंसीडर नहीं करता है कि एक सेम स्पीसीज जो है वो दो और मोर ट्रॉपिक लेवल को बिलोंग कर सकती हैं। Moreover saprophytes are not given any place in ecological pyramids even though they play a vital role in the ecosystem. Ecological pyramids में सैप्रोफाइट्स को भी कोई, अ, रोल नहीं दिया गया है, हालाँकि वो बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन जो है वो परफॉर्म करते हैं इकोसिस्टम में। क्लियर है? ठीक है, ये आ, मैंने कहा था पढ़ लेना, अब आपको समझ आ गया।
ठीक है, कल हम इकोलॉजिकल सक्सेशन पूरा का पूरा ही कंप्लीट कर लेंगे, ये जितना भी है सक्सेशन इन प्लांट्स भी पढ़ लेंगे, सब कुछ पढ़ लेंगे, ये सारा डेफिनेटली हम कल कंप्लीट कर देंगे इतना। फिर बचता है हमारे पास न्यूट्रिएंट साइकिल। आज आपको इतना ही पढ़ाने जा रही हूँ क्योंकि आपको पूरा चैप्टर जो है वो रिवाइज करना है। तुम करते नहीं हो, मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ाती हूँ ताकि तुम पिछला रिवाइज कर सको, तो पिछला रिवाइज ज़रूर करना। चलिए, थैंक यू.